नमस्कार बच्चों, Edu Villa Point चैनल में आप सभी का स्वागत है। और आज हम करने जा रहे हैं कक्षा 10 में विज्ञान की Worksheet नंबर 38। आज हम लोग जैव प्रक्रम पढ़ेंगे। जैव प्रक्रम के बारे में आप लोग जानते हैं कि वैसा प्रक्रम जिससे कि जीव अपने जीवन को बनाए रखता है जैव प्रक्रम कहते हैं। तो उसी में आज का क्रम है मानव में पाचन। मानव में पाचन को समझने से पहले आप मानव पाचन तंत्र के रेखांकित तस्वीर को देखिए। यह कहाँ से शुरू होता है? तो यह हमारे मुख गुहा से, मुंह से शुरू होता है, जिसमें सबसे पहले जीभ होता है, उसके बाद मुख गुहा होता है जिसके माध्यम से कि भोजन नीचे जाता है, और ग्रसिका होता है वह नली जिससे कि भोजन आमाशय तक पहुंचता है। उसके बाद डायफ्राम होता है, और फिर आमाशय होता है, पित्ताशय होता है, पित्त नली होता है, यकृत, अग्न्याशय, क्षुद्रांत, बृहद्रांत, परिशेषिका जिसको कि आप लोग अपेंडिक्स बोलते हैं, और गुदाद्वार। तो यह पाचन तंत्र है। ये सारा तंत्र मिलकर पाचन की क्रिया को संपन्न करते हैं। तो चलिए अब हम एक एक करके देखते हैं कि इन अंगों के कार्य क्या हैं। जैसे कि मुंह, मुंह भोजन का पाचन मुंह से शुरू होता है। हम लोग जो भोजन मुंह में लेते हैं ना, तो यहीं से पाचन क्रिया शुरू हो जाती है, जहां इसे सरल कणों में तोड़ा जाता है। लार में लार एमिलेस नामक एंजाइम होता है जो मंड के जटिल अणु को सरल शर्करा में बदलता है। मतलब कि भोजन का आंशिक पाचन जो है मुंह से शुरू होता है। मुंह में जो लार निकलता है इसमें लार एमिलेस एंजाइम होता है और यह भोजन के जटिल अणु को सरल शर्करा के अणु में बदल देता है। और मुंह में भोजन के टुकड़े टुकड़े भी होते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में भी तोड़ा जाता है। उसके बाद आहार नलिका, आहार नलिका जिसको हम लोग ग्रसिका बोलते हैं, यहाँ जो ग्रसिका दिया गया है यह आहार नलिका है। भोजन अब आहार नलिका के क्रमाकुंचक गति, क्रमाकुंचक गति क्या होती है? ये वाली जो गति होती है क्रमाकुंचक, फैलने और सिकुड़ने वाली गति क्रमाकुंचक गति कहलाती है। और मांसपेशियों की लयबद्ध संकुचन द्वारा आमाशय तक पहुंचती है। मतलब यह इसको नीचे धकेल धकेल कर, धक्का दे दे करके आमाशय तक पहुंचाता है। आमाशय, भोजन के पाचन में आमाशय का भी बहुत मुख्य योगदान है। यहाँ भित्ति में, भित्ति मतलब आमाशय की दीवारों में गैस्ट्रिक ग्रंथियां मौजूद होती है। गैस्ट्रिक ग्रंथियां मतलब जिसमें जठर रस होता है वह ग्रंथियां होती हैं। ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl एक प्रोटीन पाचक एंजाइम पेप्सिन तथा श्लेष्मा का स्राव करती है। आमाशय की दीवारें क्या क्या स्राव करती हैं? तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का, प्रोटीन पाचक एंजाइम का और पेप्सिन और श्लेष्मा का स्राव करती है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड अम्लीय माध्यम बनाता है।
जो पेप्सिन की क्रिया में मदद करता है। श्लेष्मा अमाशय की अंदरूनी परत को अम्ल की क्रिया से बचाता है और उसमें जो श्लेष्मा निकलता है वह अम्ल से होने वाली हानि से आमाशय के अंदरूनी परत को बचाता है। अब आता है क्षुद्रांत। क्षुद्रांत क्या होता है? क्षुद्रांत मतलब छोटी आंत। यह कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पूर्ण पाचन होता है क्षुद्रांत में। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन प्रोटीन और वसा का पूरा पाचन होता है। आमाशय से आने वाला भोजन अम्लीय होता है, आपने देखा है उसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। और अग्नाशयी एंजाइम को कार्य करने के लिए यकृत से स्रावित पित्त रस द्वारा क्षारीय बनाया जाता है। वसा बड़ी गोलिकाओं के रूप में क्षुद्रांत में मौजूद होती हैं, जिससे एंजाइमों के लिए उन पर कार्य करना मुश्किल होता है। पित्त लवण उन्हें छोटी गोलिकाओं में तोड़कर एंजाइम क्रिया की क्षमता बढ़ाते हैं और अग्न्याशय अग्न्याशयिक रस को स्रावित करता है, जिसमें प्रोटीन को पचाने के लिए ट्रिप्सिन जैसे एंजाइम होते हैं और इमल्सीकृत वसा को तोड़ने के लिए लाइपेस होता है। क्षुद्रांत की भित्ति में ग्रंथिका होती है, ग्रंथियां होती हैं जो आंतों के रस का स्राव करती हैं। इतना काम क्षुद्रांत में होता है। और एक विशेष काम होता है, इसमें मौजूद एंजाइम अंत में प्रोटीन को अमीनो अम्ल, जटिल कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में और वसा को वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में बदल देते हैं। क्षुद्रांत की दीवारों पर अंगुली जैसे दीर्घरोम होते हैं, ऐसे ऐसे दीर्घरोम निकलते निकले होते हैं जो कि क्षुद्रांत के सतही क्षेत्र को बढ़ाते हैं, जो अवशोषण के लिए सतह क्षेत्र को बढ़ाते हैं। दीर्घरोम में रुधिर वाहिकाओं की बहुतायत होती है जो भोजन को अवशोषित कर शरीर की प्रत्येक कोशिका में पहुंचाते हैं। तो इतना काम क्षुद्रांत में होता है। उसके बाद बृहद्रांत। बृहद्रांत क्या होता है? तो बृहद्रांत बिना पचा हुआ भोजन बड़ी आंत में भेजा जाता है। जब छोटी आंत से भी वैसा भोजन जो पूरा पाचन नहीं हो पाता है तो उसको बड़ी आंत में भेजा जाता है, जहां दीर्घरोम इस सामग्री से पानी को अवशोषित कर लेते हैं। अन्य पदार्थ गुदा के माध्यम से शरीर से बाहर निक, कर दिया जाता है। इस अपशिष्ट पदार्थ के बाहर निकलने को गुदा अवरोधिनी द्वारा नियंत्रित किया जाता है। अब है कुछ कार्य, जैसे मुंह। मुंह में थोड़ा सा इसको बड़ा करते हैं। लार एमिलेस नामक एंजाइम होता है।
मंड के जटिल अणु को सरल शर्करा में बदलता है। और आमाशय क्या करता है? पेप्सिन प्रोटीन को सरल अणुओं में परिवर्तित करता है। अग्न्याशय क्या करता है? तो ट्रिप्सिन प्रोटीन को सरल अणुओं में परिवर्तित करता है और लाइपेस वसा को सरल अणुओं में परिवर्तित करता है। तो इस तरह से हमने इनके कार्य देख लिए। अब यहाँ कुछ प्रश्न है। पाचन तंत्र के एंजाइम के कार्य हो गए और आइए अभ्यास करें। क्षुद्रांत में मौजूद किसी एक एंजाइम का नाम लिखें और उसका कार्य लिखें। क्रमाकुंचक गति क्या होती है? हमारे आमाशय में अम्ल की क्या भूमिका है? पचे हुए भोजन को अवशोषित करने के लिए क्षुद्रांत की रचना किस प्रकार विशेष है? और मानव पाचन तंत्र का आरेखित चित्र बनाएं। तो चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। प्रश्न एक, क्षुद्रांत में मौजूद किसी एक एंजाइम का नाम लिखें और उसका कार्य लिखें। तो उत्तर है कि क्षुद्रांत में ट्रिप्सिन नामक एंजाइम होता है, ट्रिप्सिन प्रोटीन का पाचन करता है। नेक्स्ट है प्रश्न दो कि क्रमाकुंचक गति क्या होती है? तो मांसपेशियों की लयबद्ध संकुचन क्रमाकुंचक गति कहलाती है। प्रश्न तीन है कि हमारे आमाशय में अम्ल की क्या भूमिका है? तो हमारे आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मौजूद होता है। यह प्रोटीन को पचाने के लिए एंजाइम पेप्सिन की क्रिया को सुविधाजनक बनाता है। यह बैक्टीरिया और अन्य सूक्ष्म जीवाणुओं को मारता है। फिर प्रश्न चार है कि पचे हुए भोजन को अवशोषित करने के लिए क्षुद्रांत की रचना किस प्रकार विशेष है? तो क्षुद्रांत की दीवारों पर अंगुली जैसे दीर्घ रोम होते हैं जो अवशोषण के लिए सतही क्षेत्र को बढ़ाते हैं। यह भोजन को अवशोषित कर शरीर की कोशिकाओं में पहुंचाते हैं। और उसके बाद पांच है कि मानव तंत्र का, मानव पाचन तंत्र होगा। यहाँ यहाँ आप लोग पाचन तंत्र पढ़ेंगे। मानव पाचन तंत्र का आरेखित चित्र बनाइए, आरेखित चित्र बनाइए। तो चलिए अब इसका चित्र बनाते हैं। देखिए ये है मानव पाचन तंत्र। मानव पाचन तंत्र आपने देखा है कि यह जिह्वा से मुख गुहा से शुरू होता है। इसमें जिह्वा होता है, फिर ग्रसिका बनाइएगा, आमाशय बनाइएगा और क्षुद्रांत बनाइएगा, बृहद्रांत, और इधर से डायफ्राम, पित्ताशय, पित्तनली और यकृत, अग्न्याशय, परिशेषिका। तो इसको अगर आप बनाएंगे, ड्रैग करेंगे तो यह मानव पाचन तंत्र पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। और यह बहुत आसान है, आप पेन पेपर से इसको बहुत अच्छे तरीके से बना सकते हैं। तो बच्चों ये थी आपकी आज की Worksheet और आज की Worksheet कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.